विधान सभा के बजट सत्र का आगाज राजीपार का राजमिर्श ने नव निर्वाचे सदस्यों को दिलाई शपत अभी भाशन में गिनाए सरकार के काँ विधान सभा के बजट सत्र में सरकार के खिलाब विपक्ष का आक्रामक रुख रीट की सीबियाई जाच की मांग पर ब्लैक पेपर लेकर पहुंचे सदस्यों आरलपी का सदन से वोक आउट यूपी की सत्ता के लिए कल पहले चरन का रंकल होगा पहले चरन का मद्दान 11 जिलों की 58 सीटों पर होगा मद्दान करनाटक में हिजाब मामले पर प्रियंका गांधी का बयान कहा महिलाएं क्या पहने ये उनका अधिकार पहनावे की नाम पर महिलाओं को परिशान करना हो बंद दिल्ली में अरविंद के जुरिवाद सरकार का बड़ा फैसला जलबोड के कॉंट्रेक्ट करमच्वारियों को किया रेगूलर करमच्वारियों को दिये सर्टिफिकेट जैपूर में कॉंसिट्यूशनल क्लब का आज होगा श्रीला निया, सियम अशोग गहलोत रखेंगे आधाज, श्रीला, विधान सबा, अध्याक्ष, सीपी, जोशी, मंत्री, शान्ति, और नेत, प्रतिपक्ष, गुलाब, चिंत, काटारिया कारिक्रम में होंगे शामिल वास्वाडा में सिमिन्ट फेक्ट्री में बड़ा हाथा, कंस्ट्रक्शन गिरने से 20 से ज्यादा मजदूर घायल, अस्पितालों में भरती कराये गए घायल मजदूर जैपूर नगर निगम ग्रेटर में एससीबी की बड़ी कार्रेवाही समवीदा कर्मी पंकर चौधरी को 9000 रुपे की रिश्वत लेते किया ट्रैप, यूडी टेक्स से जुड़े मामले में मांगी थी घूस अजमेर में दिखा रफ्तार का केहर स्कॉर्पियों ने दरगा जा रहे जायरीनों को मारी टक्कर एक व्यक्ति की मौत च्वार खायर देश में कोरोना का घटा संक्मन मौत का आकड़ा बढ़ा रहा चिंता 24 घंटे में कोरोना के 71,365 नए मामले 1217 लोगों की मौत झाल